हमें सारी चीज़ें व्यवस्थित मिल जाएं, यानी कि हमारा जो काम है ना वो आराम से हो जाए, इसीलिए हम चीज़ों को ऑर्गेनाइज करते हैं और हम ऑर्गेनाइजर्स बनाते हैं। तो मार्केट में बहुत ही महंगे महंगे ऑर्गेनाइजर्स मिलते हैं और अगर आप उन्हें घर में बना लें बिल्कुल लो कॉस्ट में या जीरो कॉस्ट में या फ्री में, तो इससे बेहतर और क्या हो सकता है। तो चलिए देखते हैं एक एक करके सभी ऑर्गेनाइजर्स। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कर देना और शेयर भी कर देना जिनको भी आप शेयर करना चाहते हैं। और मेरे चैनल पे आप पहली बार आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। तो यहाँ देखिए मेरे पास एक थर्माकोल का डब्बा है, इसके अंदर कप्स आए थे और इसको मैंने एज अ ऑर्गेनाइज़र ही यूज़ कर रखा था, लेकिन देखिए साइड से ये टूटने लग गया है। तो अगर आपके पास इस तरह के डब्बे हैं तो आप उन्हें और भी स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं, स्टडी बना सकते हैं। तो मैं क्या करूँगी, थोड़ा सा मैं पानी लूँगी और थोड़ा सा फेविकॉल, इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इक्वल क्वांटिटी में हमको लेना है और इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और जो पेपर्स है ना इनको हम कट कर लेंगे। अगर आपके पास टिश्यू पेपर है तो आप उनका इस्तेमाल ज़रूर करना। तो मेरे पास था नहीं, इसलिए मैं यहाँ पर पेपर का इस्तेमाल कर रही हूँ, यानी न्यूज़पेपर का। और अब इसको क्या करना है कि फेविकॉल लेकर और इसको इसके साथ में चिपकाते जाएंगे। जैसे जैसे ये फेविकॉल सूखेगा ना वैसे ये काफ़ी हार्ड हो जाएगा और ये जो है थर्माकोल फिर टूटेगा नहीं। आप कुछ भी चीज़ रखेंगे तो ये टूटकर बाहर नहीं गिरेगा। तो आप दो लेयर ऐसे चिपका लें, और तो पूरे में नहीं चिपकाना है, बस हमको किनारे पे ही चिपकाना है, क्योंकि ज़्यादातर है ना यहीं से ये टूटता है। तो न्यूज़पेपर थोड़ा सा अलग दिख रहा था, लेकिन अगर आपके पास टिश्यू पेपर हैं वाइट कलर के तो आप उनका ही इस्तेमाल करना। और उसके बाद देखिए जब ये अच्छे से सूख गया है ना तो बाकी जो थर्माकोल का डब्बा है उसको हम कवर करेंगे ताकि ये थोड़ा सा सुंदर लगे। और सुंदर लगने के लिए हमने इसके जो है कि साइड में एक अच्छा सा पेपर लगा दिया है। और जो न्यूज़पेपर था ना उसको हमने क्या है कि वाइट कलर कर दिया है ताकि ये बुरा ना लगे, अच्छा लगे इसलिए। तभी मैं आपसे कह रही थी कि आप वाइट कलर का टिश्यू पेपर ही यूज़ करना, तो आपको ये पेंटिंग का जो काम है ना ये नहीं करना पड़ेगा। मेरे लिए थोड़ा सा एक्स्ट्रा काम हो गया, पर कोई नहीं, थोड़ी सी सुंदरता भी ज़रूरी है। और अब इसके ऊपर मैं लगा दूंगी सूतली। सूतली यानी कि जो रस्सी होती है ना, बारीक वाली रस्सी होती है, उसको बोलते हैं। तो ये मैंने दो ये से तीन कोट कर दिए हैं ताकि इसकी जो लुक है वो अच्छा आ जाए और ये और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। तो जब भी आप कोई चीज़ इसके अंदर रखेंगे ना तो ये बार बार टूटेगा नहीं। तो और देखिए फ्री में ऑर्गेनाइज़र बन गया है, आपको कुछ भी नहीं करना पड़ा है, बस ऊपर से आपको पेपर लगाना पड़ा है और ये थोड़ा सा आपको रस्सी का भी काम करना पड़ा है। तो बहुत ही ईजीली बन गया है ऑर्गेनाइज़र। तो ये पहले से ही बना हुआ था, बस इसको हमने डेकोरेट किया है।
तो ये देखिए बहुत ही अच्छा सा प्यारा सा ऑर्गेनाइज़र बन गया है। आप इसके अंदर ऑयल के कंटेनर रख सकते हैं, कोई भी अपनी छोटी मोटे सामान रख सकते हैं, अलमीरा के अंदर रख सकते हैं, कोई भी आप अपनी ज्वेलरी वगैरह रख सकते हैं या बच्चों के स्टेशनरी का सामान भी रख सकते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड है कि आप इसको कैसे यूज़ करेंगे। तो कभी भी आपके पास थर्माकोल का डब्बा हो ना तो उसे फेंकिएगा नहीं। तो नेक्स्ट चीज़ है ये मिठाई के डब्बे। आजकल ऐसे मिठाई के डब्बे बहुत चल रहे हैं। तो इसको हम देखिए बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज़ करेंगे। तो ये जो ऊपर का है ना, ये अच्छे से निकल जाता है, यानी क्लीनिंग करने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। तो जब भी आपके पास ऐसे मिठाई के डब्बे आए तो आप उनसे ऑर्गेनाइज़र बना सकते हैं। तो देखिए ऑर्गेनाइज़र तो ये है ही, पहले से ही ऑर्गेनाइज्ड है। आप चाहें तो ऐसे भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हम इसको थोड़ा सा लुक अच्छा देंगे, यानी कि सुंदर इसको हम बनाएंगे। और इसको देखिए मैं थोड़ा ना पेटी टाइप बना रही हूँ। पेटी का मतलब होता है बॉक्स, एक बॉक्स का लुक दूंगी। तो इसका जो है ना कि ना साइड का एक जो हिस्सा है वो मैं हटा दूंगी, इसको कट कर दूंगी, ताकि जो इसमें मैं जो बॉक्स बनाऊँ ना तो आसानी से वो खुल जाए। तो आजकल ऐसे ऑर्गेनाइजर्स बहुत ही ट्रेंडी हैं, यानी बहुत ही मार्केट में भी आपको मिल जाएंगे इस तरह के बॉक्स। लेकिन हम इसको मिठाई के डब्बे से ही बनाएंगे और बनने के बाद आपको बिल्कुल भी यकीन नहीं होगा कि इसको हमने मिठाई के डब्बे से बनाया है। एक मैंने बहुत पहले भी बनाया था जो कि मैंने अपनी बेटी को दे दिया है, तो वो उसमें ना वो छोटे-मोटे सामान रख लेती है। तो आप इस तरह से बना लीजिए और जो भी ये साइड के जो है एक्स्ट्रा होते हैं ना, इनको हम अच्छे से चिपका देंगे, थोड़ी सी मजबूती मिल जाएगी। और उसके बाद हम इसको ना कवर करेंगे किसी भी कपड़े से। कपड़े को आप ये ध्यान रखिए कि अच्छा लें और सुंदर लें और थोड़ा सा मजबूत कपड़ा लें ताकि ना ये थोड़ा स्ट्रॉन्ग बन जाएगा। और ग्लू गन की सहायता से या फिर फेविकॉल की सहायता से हम इसको चिपकाते जाएंगे। अंदर से बाहर से दोनों तरफ से हम इसको अच्छे से कवर कर देंगे ताकि ये ना दिखाई नहीं देगा और साथ ही साथ इसकी जो मजबूती है ना वो भी बढ़ जाएगी। कपड़े से बहुत ही अच्छी मजबूती मिल जाती है किसी भी चीज़ को। पेपर की जगह अगर आप कपड़े का इस्तेमाल करते हैं तो वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनता है। तो अब ये देखिए जो ऊपर का जो ढक्कन है ना उसको मैंने लगा दिया है और अब इसको मैं क्या करूँगी, ऐसे कपड़े के साथ में ही अच्छे से चिपका दूंगी ताकि ये खुलने में ना आसानी हो जाएगी और बिल्कुल भी आपको जो है कि ढक्कन है ना हटाना नहीं पड़ेगा। जब भी आप खोलेंगे ना तो ये एक साथ ही खुलेगा और जैसे बॉक्स खोलते हैं ना ऐसे ही बन जाएगा ये। तो अच्छे से आप ग्लू गन की सहायता से इसको चिपकाते जाएं। तो मेरे पास जो है ना कपड़ा छोटा था इसलिए मुझे और भी एक्स्ट्रा इसमें कपड़ा यूज़ करना होगा। अगर आप लगा रहे हैं तो थोड़ा सा बड़ा कपड़ा लेना ताकि ये अच्छे से चारों तरफ से कवर हो जाए, आपका एक ही बार में सारा काम फिनिश हो जाए।
तो आगे से आपके पास ऐसे कोई भी डब्बे आए तो आप इस तरह से ऑर्गेनाइज़र बना सकते हैं। आप जूते के डब्बे से भी इसको बना सकते हैं या कोई भी आपके पास डब्बा है तो आप इस तरह से जो पेटी टाइप जो ऑर्गेनाइज़र होता है ना, उसको आप बना सकते हैं। तो देखिए साइड में थोड़ा सा ना एक्स्ट्रा मुझे कपड़ा जोड़ना पड़ेगा क्योंकि ये कपड़ा छोटा था, तो कोई बात नहीं, थोड़ी सी मेहनत और कर लेंगे, क्या ही फ़र्क पड़ता है। तो यहाँ देखिए इसको मैं ऐसे फोल्ड कर दूँगी और जहाँ से फोल्ड होता है ना वहाँ से जो है कि कपड़ा मैं कट कर दूँगी ताकि जो है कि ये खोलने में ना आसानी हो। तो हल्का सा यहाँ से कट लगा दें। कट लगाना ज़रूरी है, अगर आप कट नहीं लगाएंगे ना तो ये आपका जो ढक्कन है ये खुलेगा नहीं। और कट लगाने के बाद इसको आप अच्छे से कवर कर दें चारों तरफ से ग्लूगन की सहायता से या कोई भी अच्छे फैब-, फेविकॉल की सहायता से। तो ये देखिए आप इसका ध्यान रखिएगा, आपको कट ज़रूर लगाना होगा तभी ये पेटी की तरह से ये बनेगा। और अब इसको हम अंदर से भी कवर कर देंगे ताकि ये बहुत ही सुंदर लुक आ जाएगा। और देखिए जो ऊपर की साइड है ना, जो ढक्कन होता है, वहाँ पर हम थोड़ा सा लेस लगाएंगे, इससे थोड़ा ना ये, अ, इसका लुकिंग है जो अच्छी हो जाएगी। तो अगर आपके पास लेस है तो आप अच्छे से लगा दें। तो मेरे पास ये मैचिंग की लेस पड़ी हुई थी तो इसका ही मैं यूज़ करूँगी और ये दिखने में बहुत ही सुंदर लग रही थी। तो जब भी आपके पास पड़ी हो तो आप उस चीज़ का ज़रूर इस्तेमाल करें, तो दिखने में भी सुंदर हो जाएगा और आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगेगा कि आपका ये मिठाई का डिब्बा है। क्योंकि देखिए जो चीज़ हम देखते रहते हैं ना तो फिर, अ, वो अलग ही दिखती है और अब दिखने के बाद बिल्कुल ही इसका जो है कि लुक चेंज हो गया है और ये सुंदर भी लगने लग गई है। तो जब भी आप इसमें कोई चीज़ रखेंगे ना तो आपको ये ऐसा नहीं लगेगा कि ये आपका मिठाई का डिब्बा है, आपको ये ऐसा ही लगेगा जैसे आपने मार्केट से कोई ऑर्गेनाइज़र परचेज़ किया है। तो इस तरीके से आप देखिए ऑर्गेनाइज़र तैयार कर सकते हैं। अब आप बता सकते हैं कि इसमें क्या ही खर्चा लगा है, सब कुछ तो हमारे घर में ही था और बन गया ना फ्री में ऑर्गेनाइज़र। तो आप इस तरह का ऑर्गेनाइज़र ज़रूर ट्राई कीजिएगा, पेटी टाइप, ये बहुत ही सुंदर होता है, बहुत ही आसानी से, अ, यूज़ हो कर पाते हैं। आप इसको अपनी अलमीरा में रख सकते हैं अपनी छोटे-मोटे सामान रखने के लिए, या किसी को भी दे सकते हैं अ, ऐसे ऑर्गेनाइज़र बना के। तो ये देखिए रेडी हो गया है, आसानी से ये मजबूती से बन भी गया है। और अब देखिए मैं क्या करूँगी, इसको थोड़ा सा और मजबूती दूंगी। तो इसको जो बीच में है ना, ये जो आप देख रहे हैं दो जॉइंट हैं, दो ढक्कन के जो जॉइंट हैं, यहाँ पर मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा और कपड़ा जोड़ दूंगी ताकि ना ये नीटनेस भी नज़र आएगी, यानी थोड़ी सी सफाई दिखेगी और ये है कि थोड़ा सा यहाँ पर और स्टडी हो जाएगा, मजबूत बन जाएगा। तो यहाँ देखिए मैंने अच्छे से कपड़ा और जॉइंट कर दिया है। तो ये देखिए हो गया ना, इसको डबल मजबूती बन गई है। तो इस तरीके से हमने इसको जॉइंट कर दिया है। अब पता ही नहीं लग रहा है कि हमने दो डब्बे एक साथ जोड़े हैं।
तो आप ये ऑर्गेनाइज़र ज़रूर ट्राई करना। और अब इसके अंदर हम लगा देंगे जो इसके अंदर आया था ना कैबिनेट्स, इसको हम फिट कर देंगे और रेडी है हमारा ज़ीरो कॉस्ट में ऑर्गेनाइज़र। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो मुझे तो ये बहुत ही काम आने वाला लगा, तो इसको तो मैं रखूँगी अपनी अलमीरा के अंदर। तो आगे देखते हैं अब दूसरा ऑर्गेनाइज़र। तो ये देखिए ऐसे खाली डिब्बे बहुत सारे पड़े रहते हैं हमारे पास। ये बहुत ही आसानी से आपको 10-20 रुपए में मार्केट में भी मिल जाएंगे। ये मेरे पास पड़ा हुआ था। जब भी इसके अंदर हम छोटा-मोटा सामान रखते हैं ना, यानी बहुत ही छोटी-छोटी चीज़ें, तो वो एक दूसरे में मिक्स हो जाती हैं। तो आप क्या करें कि डिस्पोजल कप्स आते हैं, इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा कि आपकी जो सारी चीज़ें हैं ना वो व्यवस्थित रहेंगी, कोई भी चीज़ एक दूसरे में मिक्स नहीं होगी। आप चाहें तो ऐसे टूटे हुए जो कप होते हैं ना छोटे-छोटे, जो भी इसकी साइज़ का फिट हो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। छोटे-छोटे कटोरी भी रख सकते हैं। तो ऐसे ऑर्गेनाइज़र काम आते हैं जो छोटे-छोटे सामान हमारे इधर-उधर फैले रहते हैं उनमें। और अगली चीज़ देखिए, मेरे पास ये बॉटल्स हैं। बॉटल्स का जो सेट आता है ना वो ऐसे आता है एक डब्बे के अंदर। तो ये बॉटल्स तो हम निकाल लेंगे और ये जो ऊपर का डब्बा है ना इससे हम कोई चीज़ बनाएंगे। तो इसको हमें क्या करना है कि थोड़ा सा हमें और इसको मजबूती देनी होगी, क्योंकि जो इसका कवर है ना ये थोड़ा इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होता है। तो इसको हम कवर कर देंगे कोई भी अच्छे से कपड़े से या कोई भी आपके पास पेपर है उससे, या आप उससे भी कवर कर सकते हैं जो आपके पास वॉलपेपर आता है ना उससे भी कवर कर सकते हैं। तो ये और भी अच्छा स्ट्रॉन्ग बन जाएगा और जो इसका लुक है वो भी चेंज हो जाएगा। तो इसको मैं क्या करूँगी कि थोड़ा सा मेरे पास पेपर पड़ा हुआ था तो मैं इसी से कवर कर दूँगी। तो जितने दिन ये मेरे काम आएगा उतने दिन मैं इसका इस्तेमाल कर लूँगी। तो ये जो चीज़ें हमारी इधर-उधर मिक्स हो जाती है ना, जैसे कपड़े हुए या डब्बे वगैरह हुए, बुक्स वगैरह हुई, तो उसको हम यहाँ पर सेट कर सकते हैं। तो कोई भी चीज़ यहाँ ना मिक्स नहीं होगी, तो बहुत ही आसानी से ये सेपरेट रखा रहेगा। तो ऐसे आप यूज़ कर सकते हैं। और जो अगला ऑर्गेनाइज़र है वो देखिए, मैंने ये कॉर्नफ्लेक्स जो आता है ना, जिसमें ये आते हैं बच्चे खाते हैं, तो इसको मैंने लिया है इस डब्बे को। और इसको क्या करना है कि मैं इसको बीचों बीच लंबाई में कट कर दूंगी और ये जो खुला हुआ हिस्सा होता है ना इसको मैं अच्छे से लॉक कर दूंगी। बहुत बढ़िया तरीके से इसको मजबूती देनी पड़ेगी। तो सबसे पहले जो इसका लंबाई वाला हिस्सा है इसको मैं कट करके हटा दूंगी और हटाने के बाद इसी पेपर से मैं जो साइड में लॉक है ना उसको, जो खुला हुआ हिस्सा है ना उसको लॉक कर दूंगी। नॉर्मली हम ऐसी चीज़ों को फेंक देते हैं, लेकिन हम इससे ऑर्गेनाइज़र बना सकते हैं। तो जितने दिन ये चले उतने दिन तो हमें चलाना ही चाहिए। तो इसको और थोड़ा हमें मजबूती देनी है, तो इसको मैं क्या करूँगी, थोड़ा सा मेरे पास वॉलपेपर पड़ा हुआ था तो इसको मैं चारों तरफ से कवर कर दूंगी ताकि ये दिखेगा भी नहीं कि ये क्या चीज़ है और लुक भी इसका अच्छा हो जाएगा और इसको जो है कि मजबूती भी मिल जाएगी।
तो इसको आसानी से बस निकालना है और इसके ऊपर स्टिक कर देंगे। तो बहुत ही जेंटल तरीके से स्टिक करना, ऐसा ना हो कि बीच में झोल पड़ जाए तो आप एक साइड से आप इसको चिपकाते जाएं तो बहुत ही आसानी से चिपक जाता है। ये वाटरप्रूफ भी होता है, आप इसका कहीं पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अंदर आप बॉटल वगैरह भी रख सकते हैं या फिर आप अपने कपड़े वगैरह भी रख सकते हैं। तो मैं इसके अंदर रखूँगी छोटे जो लेगिंग्स होती हैं ना उनको फोल्ड करके, क्योंकि वो बहुत ही छोटी होती हैं और जो उनका जो फोल्डिंग साइज़ होता है वो भी छोटा होता है। तो इसको अच्छे से कवर कर दूंगी। तो बढ़िया तरीके से आप किसी चीज़ से प्रेस करते जाएं और धीरे-धीरे इस पेपर को निकालते जाएं और फिर इसको आप स्टिक कर दें। तो बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आती है। जहाँ भी आपको बबल्स दिखते हैं वहाँ पर आप उसको अच्छे से प्रेस कर दें तो ये निकल जाएंगे। तो अंदर से भी देखिए मैंने इसको जो किनारे हैं ना वहाँ पर पेपर रखते हुए इसको दबा दिया है ताकि ये इसका जो किनारा है ना वो और भी थोड़ा मजबूत हो जाए। और जो ये बचे हुए हिस्से हैं इसको मैं पीछे की साइड में फोल्ड कर दूंगी। चारों तरफ से बस इसको कट कर दें और फिर इसको अच्छे से फोल्ड कर दें। तो ये बहुत ही अच्छा सा एक ऑर्गेनाइज़र तैयार हो गया और किसी को पता भी नहीं लगेगा कि ये हमने किससे बनाया है। तो बन गया ना आपका जीरो कॉस्ट में ऑर्गेनाइज़र। तो देख सकते हैं आप कितनी आसानी से अपने घर में ही अपने बजट के अनुसार या फिर जो चीज़ें हम फेंक देते हैं उनसे हम ये ऑर्गेनाइज़र्स तैयार कर लेंगे। तो घर के अंदर जितने भी ऑर्गेनाइज़र्स हो ना उतने ही कम पड़ते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि हर बार हम मार्केट से ही चीज़ें लेकर आएँ और उसी के अंदर ही हमारी चीज़ें ऑर्गेनाइज रहेंगी, ऐसा कुछ नहीं होता है। आप अपने घर में भी चीज़ें बना के अपनी चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं। बस बात यह है कि आपकी चीज़ें आपको अच्छे से मिल जाएं, हमें इधर-उधर ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से ये है कि मैंने पेपर इसमें लगा दिया है और अब इसको थोड़ा सा और इसको मुझे स्ट्रॉन्ग बनाना है। तो ऊपर मेरे पास ये है कि जूट रोप पड़ी हुई थी, तो इसको मैं यहाँ पर अच्छे से ग्लूगन की सहायता से चिपका दूंगी ताकि इसको और भी थोड़ी मजबूती मिल जाएगी। और ये थोड़ा ना दिखने में भी सुंदर लगती है। जूट रोप से आप कोई भी काम करते हैं ना तो वो दिखने में अच्छी लगती है। और सही बताऊं तो ये बहुत ही चीप तरीका है, बहुत ही सस्ता तरीका है। आप इसको बहुत ही आसानी से ख़रीद भी सकते हैं या आपको कहीं पर भी मिल जाएगी। और दूसरी चीज़ कि ये ना दिखने में भी बहुत सुंदर लगती है। तो ये देखिए मैंने बनाकर तैयार कर दिया है और अब बन गए हैं मेरे सारे ऑर्गेनाइज़र्स। ये सारे ऑर्गेनाइज़र्स मैंने एक ही दिन में बनाए हैं, बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। तो दोस्तों आपको ये ऑर्गेनाइज़र्स कैसे लगे, कौन सा ऑर्गेनाइज़र आपको ज़्यादा अच्छा लगा, तो जो भी ऑर्गेनाइज़र आपको अच्छा लगा हो तो उसका आप मुझे कमेंट करना कि आपको ये वाला अच्छा लगा है। तो मिलूंगी मैं आपसे नई और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें, खुश रहें और मस्त रहें। तो चलिए बनाइए, अगर आपके पास भी इस तरह की चीज़ें पड़ी हैं तो बना लीजिए फटाफट से ऑर्गेनाइज़र। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।